हेलो दोस्तों, welcome to my channel. मैं हूं Lucky Gubrele, आपका दोस्त आ गया हूं एक नई वीडियो के साथ। आज आप इस वीडियो में जान पाएंगे कि अगर आपके लैपटॉप की की मल्टीपल टाइम प्रेस हो रही है या बार बार ऑटोमेटिक प्रेस हो रही है तो उसको आप कैसे फिक्स कर सकते हैं। जनरली लैपटॉप के अंदर ये प्रॉब्लम आती है कि अगर आप कोई की को प्रेस करते हैं तो वो की मल्टीपल टाइम प्रेस हो जाती है, या फिर सेकंड टाइप से यह प्रॉब्लम आती है कि आप कोई की प्रेस नहीं करते हो फिर भी ऑटोमेटिक कोई की ऑटोमेटिक प्रेस होते रहती है। तो इस चीज़ को आप कैसे फिक्स कर सकते हो आज इस वीडियो में आप जान पाएंगे। वीडियो स्टार्ट करने से मैं आप, पहले मैं आपको बता दूं कि इस चीज़ को फिक्स करने के लिए मैं दो सॉफ्टवेयर का यूज़ करने जा रहा हूं। पहला सॉफ्टवेयर है की टेस्ट और दूसरा है KeyTweak। तो इन दो सॉफ्टवेयर की मदद से मैं ये सारी चीज़ें फिक्स करके बताऊंगा। दोस्तों ये प्रॉब्लम जनरली लैपटॉप और डेस्कटॉप दोनों के अंदर आती है। डेस्कटॉप के अंदर तो क्या होता है, आप, अ, कीबोर्ड को चेंज कर सकते हैं, लेकिन लैपटॉप के अंदर कीबोर्ड चेंज करना थोड़ा कॉस्टली हो जाता है। जनरली ये प्रॉब्लम आती क्यों है मैं सबसे पहले ये आपको बता दूं। या तो आप अपने लैपटॉप को महीने में एक बार, वीक में एक बार इस तरीके से यूज़ करते हो, मतलब कि बहुत कम यूज़ करते हो, तो बहुत कम यूज़ करने की वजह से ही ये प्रॉब्लम आपके लैपटॉप के अंदर आई है। जनरली बहुत कम यूज़ करने की वजह से केवल यही प्रॉब्लम नहीं, और भी प्रॉब्लम आती है, जैसे कि आपके बैटरी में प्रॉब्लम आ जाती है, आपकी लैपटॉप की बैटरी ज़्यादा टाइम तक की चलती नहीं है या फिर फुल चार्ज नहीं होती है, बैटरी फुल जाती है, इस तरह की भी प्रॉब्लम इसी की वजह से आती है। तो मैं आपको सजेस्ट करूंगा कि आप अपने लैपटॉप को रेगुलर यूज़ करें, या तो तीन दिन में कम से कम एक बार ऑन जरूर करें, तो उससे होगा क्या, आपकी बैटरी भी प्रॉपर चार्ज होगी और जो अभी कीबोर्ड की आपको प्रॉब्लम आई है ये कभी आएंगी नहीं। सेकंड चीज मैं आपको बता दूं, बहुत सारी वीडियो में देखा होगा कि कीबोर्ड की इस प्रॉब्लम के लिए लोग सजेस्ट करते हैं कि अपने लैपटॉप की की को आप ओपन कर लीजिए, उसके अंदर डस्ट आ गया उसको क्लीन कर लीजिए। तो मैं आपको बता दूं, लैपटॉप की की के अंदर इतना गैप नहीं होता कि उसके अंदर डस्ट चला जाए। तो मैं 99% मैं आपको बता सकता हूँ कि उसके अंदर कोई डस्ट नहीं गया है। वो जो प्रॉब्लम है वो लैपटॉप रेगुलर ना यूज़ होने की वजह से ये प्रॉब्लम आपके लैपटॉप में आई है। तो इसको फिक्स करने के लिए कभी ये गलती ना करें आप कि उसकी की को ओपन करें। अगर आप उसकी की को ओपन कर देते हो तो उसके क्या होते हैं, जो लॉक होते हैं वो टूट जाते हैं। लॉक टूटने की वजह से पूरा लैपटॉप का आपका कीबोर्ड ख़राब हो जाता है, मतलब कि उस की को आप दोबारा सेट नहीं कर पाओगे। अगर आपको फिर भी लगता है कि आपके लैपटॉप की जो कीबोर्ड है उसमें डस्ट आ गया है तो आप उसको शॉप पे ले जाके क्लीन करवाइए, घर पे क्लीन करने की कोशिश मत करिए। तो अब हम जानते हैं कि कैसे आप इस प्रॉब्लम को फिक्स कर सकते हैं। तो Lucky Gubrele की वीडियो में आपका हार्दिक स्वागत है। इसके लिए मैं दो सॉफ्टवेयर को यूज़ करने जा रहा हूँ जिसको आप इंटरनेट से डाउनलोड कर सकते हैं। मैं Download Links भी आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दूंगा, तो डाउनलोड करना कोई बड़ी बात नहीं। इसलिए मैं उस प्रोसेस को आपको बता नहीं रहा हूँ, मैं सीधा अपनी सिस्टम की स्क्रीन पे चल रहा हूँ और मैं आपको, आपको दिखाने जा रहा हूँ कि यहाँ पे मुझे, मेरे पास दो सॉफ्टवेयर मैंने डाउनलोड करके रखा है। पहला सॉफ्टवेयर है की टेस्ट। तो इस सॉफ्टवेयर की मदद से सबसे पहले हम ये पता करेंगे कि आपके लैपटॉप की कौन सी की बार बार प्रेस हो रही है। जी हाँ, अगर हमें ये पता चल जाए कि हमारे लैपटॉप की कौन सी की बार बार प्रेस कर रही है तो उसको हम फिक्स कर सकते हैं। वो कैसे कर सकते हैं हम आगे जान पाएंगे। तो सबसे पहले हम ये पता कर लेते हैं कि हमारे लैपटॉप की कौन सी की बार बार प्रेस हो रही है। तो इसके लिए मैं इस सॉफ्टवेयर को सबसे पहले क्या कर देता हूँ, इंस्टॉल कर देता हूँ। यहाँ पे जो टर्म एंड कंडीशन है उसको एक्सेप्ट कर देंगे, नेक्स्ट नेक्स्ट करते जाएंगे। यहाँ पे क्रिएट डेस्कटॉप आइकॉन को येस कर देंगे आप और यहाँ से नेक्स्ट करते जाइए। ये मेरा सॉफ्टवेयर था वो इंस्टॉल हो चुका है। यहाँ पे आप कंटिन्यू पे क्लिक करेंगे, यहाँ से फुल स्क्रीन कर देंगे। अब यहाँ पे आपको अपनी लैपटॉप की सारी की प्रेस करके देखना है, जिसमें प्रॉब्लम है वो आपको यहाँ पे पता चल जाएंगी। जैसे कि मैं यहाँ पे प्रेस करते जा रहा हूँ, ये देखो, तो मैं F1 से लेके सारी की धीरे धीरे एक एक, एक करके प्रेस करते जा रहा हूँ। मुझे कौन सी की में प्रॉब्लम है मुझे यहाँ पे पता चल जाएंगी। जिस की में प्रॉब्लम होगी वो रेड हो जाती है। ये मैं फटाफट सारी की प्रेस कर रहा हूँ यहाँ पे, तो आप यहाँ पे देख पाएंगे कि जो की में प्रॉब्लम है वो अभी रेड आपको दिख रही होंगी, अलग ही समझ में आ रही होंगी। ये देखो अप साइड की बटन ऑटोमेटिक यहाँ पे प्रेस हो रही है, मतलब कि इस की में प्रॉब्लम है यहाँ पे आपको, ठीक है। तो इस की को आपको disable करना पड़ेगा। ये देखो इस तरीके से हो जाती है, मतलब कि इस की में प्रॉब्लम है आपकी, तो इस की को आपको फिक्स करना पड़ेगा। फिक्स करने के लिए मैं इस सॉफ्टवेयर को क्लोज कर देता हूँ। तो इस चीज़ को फिक्स करने के लिए हम दूसरा सॉफ्टवेयर यूज़ करने जा रहे हैं। उस सॉफ्टवेयर का नाम है KeyTweak, जिसके Download Links भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। यहाँ पे आपको एग्री पे क्लिक कर देना है, इस सॉफ्टवेयर को आपको इंस्टॉल कर देना है। ये सॉफ्टवेयर इंस्टॉल हो चुका है। अब चलते हैं हम अपनी होम स्क्रीन पे। ये देखो मुझे यहाँ पे शो नहीं कर रहा, मैं यहाँ पे सर्च कर देता हूँ। ये देखो यहाँ पे सॉफ्टवेयर आ गया, इसको ओपन कर देता हूँ मैं। ये ओपन हो गया, फुल स्क्रीन कर देते हैं। अब मुझे जो प्रॉब्लम में की में प्रॉब्लम थी मैं उस की को सेलेक्ट करने रहा हूँ, ठीक है। तो यहाँ पे ये जो अप साइड की बटन थी इस पर मैंने क्लिक कर दिया। अब यहाँ पे आपको disable की का ऑप्शन देखने को मिलेगा, इस पर आप क्लिक कर देंगे और इसको यहाँ से अप्लाई कर देंगे। अप्लाई करने के बाद में आपका यहाँ पे बता रहा है कि आपका सिस्टम जो है रीस्टार्ट हो जाएगा, मतलब कि रीस्टार्ट होने के बाद ये बटन जो होगी आपकी काम करना बंद हो जाएंगी। इस की को आप प्रेस भी करोगे तो ये की प्रेस नहीं होंगी।
जिसके बाद में यहाँ पे आपको यस पे क्लिक कर देना है और यस पे जैसे ही आप क्लिक करेंगे आपका यहाँ पे सिस्टम रीस्टार्ट होगा और रीस्टार्ट होने के बाद आपकी जो सारी सेटिंग थी वो बाय डिफ़ॉल्ट अप्लाई हो जाएंगी।
तो दोस्तों इस तरीके से आप जो आपकी की बार बार प्रेस हो रही थी उसको आप फिक्स कर सकते हैं। लेकिन यहाँ पे एक नई प्रॉब्लम जनरेट हो गई कि अब आप उस की का यूज़ नहीं कर पाएंगे, मतलब कि अब बटन का यूज़ नहीं कर पाएंगे। तो आपको इस चीज़ को भी फिक्स करनी पड़ेंगी। आपको ये देखना पड़ेगा कि आपकी लैपटॉप में आप कौन सी की को यूज़ नहीं करते। तो ऊपर साइड में ज़्यादातर ऐसी कुछ की होती है जिनको यूज़ नहीं करते, जैसे कि F9 हो गया, F10 हो गया, इन की को हम अप बटन की तरह यूज़ कर सकते हैं। तो सबसे पहले आपको आपको क्या करना है, जिस बटन को रीमैप करना है उसको आपको सेलेक्ट कर देना है। जैसे कि मैंने ये सेलेक्ट कर लिया। अब यहाँ पे आपको सेलेक्ट करने के बाद वो की को सेलेक्ट करना है जिसकी जगह ये की काम करने वाली है। तो मैं F10 select कर देना हूँ, मतलब आपका काम F10 करने जा रही है। और यहाँ पे आपको रीमैप पे क्लिक कर देना है। रीमैप पे क्लिक करने के बाद अप्लाई कर देना है। अप्लाई पे क्लिक करने के बाद आपका सिस्टम रीस्टार्ट होगा। रीस्टार्ट होने के बाद जो अप बटन का काम करेंगे वो अभी आ, अब आपका F10 करने लग जाएगा। तो इस तरीके से आपकी जो मल्टीपल की बार बार प्रेस हो रही थी वो प्रॉब्लम फिक्स हो गई।
साथ ही साथ उस की के बदले आपने दूसरी की एक्टिवेट करनी, मतलब कि रीमैप करनी। इस तरीके से बहुत ईजी वे में आप आपके लैपटॉप में जो प्रॉब्लम आ रही थी उसको अपने सॉफ्टवेयर की मदद से मैनेज करनी है। अब इन दोनों सॉफ्टवेयर को आप अनइंस्टॉल भी कर देंगे तो भी रीमैपिंग हो रखी है, अनइंस्टॉल करने के बाद भी आपको किसी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं आएंगी। तो इस तरीके से आप अपने लैपटॉप की कीबोर्ड की जो ऑटोमेटिक की प्रेस हो रही थी उस प्रॉब्लम को बिना कीबोर्ड को रिपेयर करे फिक्स कर सकते हैं।
और दोस्तों ये सब सारी सेटिंग अप्लाई करने के बाद भी अगर आपके कीबोर्ड में किस तरह की कोई प्रॉब्लम आती है, या बहुत सारे लोगों के साथ ये होता है कि उनके मल्टीपल की उनको disable करनी पड़ जाती है, एक से ज़्यादा की में इस तरह की प्रॉब्लम आती है कि वो बार बार ऑटोमेटिक प्रेस होती है, तो मैं आपको सजेस्ट करूँगा आप अपने कीबोर्ड को रिपेयर करवा लीजिए या किसी शॉप पे जाके अपना जो लैपटॉप का कीबोर्ड है उसको रिप्लेस कर लीजिए। जी हाँ, इस इस तरह की कोई प्रॉब्लम आपके लैपटॉप में जनरेट होती है, इस सॉफ्टवेयर की मदद से नहीं हो पाती है, तो आपको ये चीज़ें करनी चाहिए, ठीक है। और दोस्तों आप फ्यूचर में चाहे तो इस सॉफ्टवेयर की मदद से आपने जिन की को disable किया है उन की, की को आप अनेबल भी कर सकते हैं। यहाँ पे रिस्टोर एंड डिफ़ॉल्ट पे क्लिक करके आप इसको अप्लाई कर दीजिए तो ये फिर, की फिर से वर्क करने लग जाएंगी।
और आपके प्यार भरे कमेंट्स के लिए धन्यवाद। दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो अच्छी लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल जरूर दबा लीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए, अपने दोस्तों से शेयर करना ना भूलें। और अगर आपको कोई डाउट आता है तो मुझे कमेंट में ज़रूर पूछिए। Thank you.
It's not a game. It's a rage thing.